अगर आपके पास एक फेसबुक अकाउंट है और आप चाहते हो उसे सिक्योर बनाना तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। चैनल पे अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना। अगर आप एक फेसबुक अकाउंट यूजर्स हैं और आप चाहते हैं कि अपना फेसबुक अकाउंट को आप सिक्योर करें तो सबसे पहले आपको अपना फेसबुक अकाउंट को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। सबसे पहले आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। मैं यहाँ पे फेसबुक लाइट वर्जन यूज कर रहा हूँ, आपको सेटिंग पे आना है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप अपने Facebook Profile को कैसे लॉक कर सकते हैं। अब अगर आपने यहाँ पर अपनी Facebook Profile को लॉक कर दिया है तो कोई भी यूजर्स जो नया होगा, जो आपका फ्रेंड नहीं है, वो आपकी प्रोफाइल पे आएगा तो उसे आपकी प्रोफाइल लॉक दिखेगी, मतलब वहाँ आपकी प्रोफाइल फ़ोटो को नहीं देख पाएगा। उसके अलावा आपने जो फ़ोटो अपलोड किए हैं आपके फ्रेंड व्रेंड कुछ नहीं देख पाएगा वो। वहाँ पर डायरेक्ट ही लिखा होगा कि प्रोफाइल लॉक। तो यहाँ पे आपको इस सेटिंग को ओपन करने के लिए सबसे पहले इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये पेज खुल के आ जाएगा, जहाँ पे सबसे पहले लिखा होगा अकाउंट सेटिंग। आपको यहाँ पर अकाउंट सेटिंग पे नहीं जाना है। उसके नीचे वाला ऑप्शन है सिक्योरिटी, सिक्योरिटी में भी नहीं जाना है। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा अगली वीडियो में कि इन सभी जो सेटिंग है इनका क्या मतलब है। आपको यहाँ पर प्राइवेसी के ऑप्शन पे आना है, प्राइवेसी जो ऑप्शन है उस पर, और प्राइवेसी के ऑप्शन पर आपको शो दिखेगा कि यहाँ पे प्रोफाइल लॉक, प्रोफाइल लॉक यानी कि limit who can see your photo post and more in on step one step. तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी आपके फ़ोटो को देखने के लिए और कुछ स्टेप करने पर। तो यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में आप यहाँ पर लॉक योर प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। लॉक योर प्रोफाइल पर क्लिक करते हैं, आपकी प्रोफाइल लॉक हो गई है। यहाँ पर लिखा आ रहा है कि you locked your profile. अब यहाँ पे आप देखोगे तो आप यहाँ पर किसी और आईडी से जिस पर फ्रेंड नहीं है तो वहाँ पे ये प्रोफाइल लॉक दिखेगी। आप देख सकते हो यहाँ पर योर प्रोफाइल लॉक। अब इस प्रोफाइल को कैसे अनलॉक करेंगे वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। इन फ्यूचर अगर आप अपनी प्रोफाइल को फिर से अनलॉक करना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हो। तो आप प्रोफाइल पे आएंगे तो प्रोफाइल पे आने के बाद में आपको आप खुद की प्रोफाइल तो देख सकते हो, लेकिन कोई नया बंदा आपकी प्रोफाइल को नहीं देख सकता। तो यहाँ पे फिर से आपको सेम सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करके सेटिंग का ऑप्शन ओपन करना है और आपको फिर से प्रोफाइल लॉकिंग वाला ऑप्शन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखेगा, invite friend and unlock profile. तो आप यहाँ पर अनलॉक पे क्लिक करोगे तो आपकी प्रोफाइल फिर से अनलॉक हो जाएगी। तो यहाँ पे बता रहा है कि when you unlock your profile your setting will return to way they were you lock your profile September आज की डेट है ये। तो यहाँ पे आप चाहे तो लॉक लॉक कर सकते हो और अनलॉक भी कर सकते हो कुछ स्टेप करने के बाद में। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।